अबे गजोधरा तुम वहाँ पेट पकड़ कर क्यों बैठे हो यहाँ आकर नचनिया का नाच देखो और मजे करो क्या करूं सरदार बड़े जोर की टटी लगी है टटी लगी है तो टटी करने क्यों नहीं गया डर लग रहा है सरदार काफी अंधेरा है बाहर आप चलो ना मेरे साथ सरदार अबे मैं क्यूं जाओंगा तेरे साथ बस आप वहाँ साइड में खड़े रहाना गजोधरा वह भेंकर ना जारा मैं बरदास ना कर पाऊंगा तो अच्छा यही होगा कि तुम ही अकेले जाओ चलो लो सरदार काफी जोड की लगी है बस बाद तुटने ही वाला है सरदार अबे तो यहां बैठा क्यूं है जल्दी निकले हां से सरदार सरदार मुझे साप ने काट लिया है सरदार ये देखो साप ने हाथ में ही खेल कर दिया है मुझे तो लगता है इसे कोबरा ने काटा है लेकिन कोबरा तो बहुत ही जहरीला साप है उसके काटने से आदमी की मौत तक हो जाती है अभी मैं मरना नहीं चाहता सरदार अभी मैं कुँआ आरा हूँ सरदार सरदार चलो गजोधरा को अस्पताल लेकर चलते हैं अस्पताल यहां से तो बहुत दूर है कुछ और सोचो सरदार जल्दी सोचो जहर यहां तक पहुँच चुकी है सरदार सुना है भरतपुर में एक सपेरा रहता है उसके पास लेकर चलते हैं गजोजरा को सुना है वो साप के काटे हुए आदमी को बचा लेता है अबे अगर हम सब वहां गये तो पुलिस की नजरों में आ जाएंगे तुम दोनों चुपके से उसके पास जाओ और उसे यहां लेकर आओ बड़ा डर लग रहा है सरदार कहीं साप हमें भी न काट ले आप जाओ ना सरदार जाते हो की नहीं कि ठोकू यहीं पे सरदार लगता है जहर मुहू तक आ गया है तुझे कैसे पता चला कि जहर मुहू में आ गया है थोड़ा थोड़ा जहर का स्वाद आ रहा है सरदार सरदार गजोधरा तो नीला होता जा रहा है लगता है अब ना बचूंगा